नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में, एक और नई जानकारी में। मेरा नाम है Pradeep, आप देख रहे हैं technology up. अभी जो है काफी सारे pf मेंबर को जो है कुछ प्रॉब्लम आ रही है जब वो अपना एडवांस में या फिर पूरा pf का पैसा या फिर जो है फॉर्म टेन डी अप्लाई करने जाते हैं या फिर पेंशन स्कीम सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करते हैं। तो चलिए अब आपको जो है लाइव एरर मैसेज दिखा देता हूं जिससे कि आपको समझने में आसानी हो। तो यहां पर मैं आ गया हूं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहां पर मैंने ईपीएफओ का ये जो यूएन मेंबर का पोर्टल है इसको मैंने ओपन कर लिया है और यहां पर पूरी डिटेल मेंशन करके जो है मैं लॉगिन कर लेता हूं। अब यहां पर लॉगिन कर लिया सक्सेसफुली और जब लॉगिन करते हैं तो एक अलर्ट देखने को मिलता है, इसको मैं कर देता हूं लेटर। अब यहां पर देखिए ऑनलाइन सर्विसेज का जो ऑप्शन है इस पर मैं जाता हूं और यहां पर क्लेम फॉर्म 31 19 10 C and 10 D का जो ऑप्शन है ये मैं सेलेक्ट करता हूं। और जैसे ही मैंने ये सेलेक्ट किया तो यहां पर देख सकते हो एक रेड कलर में एरर मैसेज आ गया कि इसमें मेंशन है, लिखा हुआ है कि please update your latest bank account number and valid IFSC details through your employer unified portal. अब यहां पर मैं आपको एक चीज और दिखा देता हूं। देखिए ये एरर मैसेज तो आ रहा है कि आपका जो bank account number है वो अपडेट कीजिए, सीड कीजिए दोबारा से valid IFSC कोड के साथ। बट यहां पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि मेरा जो bank account number है वो पहले से ही जो है लिंक है, अपडेट है, वेरीफाई भी है। चलिए मैं वो भी आपको दिखा देता हूं। तो यहां पर मैं जो है मैनेज के ऑप्शन में जाता हूं, केवाईसी का जो ऑप्शन है ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूं और आप यहां पर देखेंगे यहां पर साफ-साफ डॉक्यूमेंट टाइप में बैंक और यहां पर करंटली एक्टिव केवाईसी में यहां पर बैंक के सामने यहां पर स्टेटस देखेंगे तो यहां पर लिखा आ रहा है कि वेरीफाइड ऑनलाइन बाय बैंक और एम्प्लॉयर नेम में यहाँ पर बिल्कुल खाली है, यहाँ पर कुछ भी एम्प्लॉयर का नाम यहाँ पर नहीं है। और सिग्नेचर टाइप में भी यहाँ पर देख सकते हो नॉट रिक्वायर्ड। इसका मतलब ये है कि हमने जब bank account number ऐड किया था, लिंक किया था, तो हमारी जो बैंक केवाईसी जो है वो जो है कंपनी ने अप्रूव नहीं करी, बैंक की तरफ से वेरीफाई हुई थी और बैंक की तरफ से जैसे ही वेरीफाई हुई हमारी केवाईसी अप्रूव हो गई और हमारा bank account number जो है ऐड हो गया, सीड हो गया, अपडेट हो गया हमारे यूएन अकाउंट के साथ। तो अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है जब ऑनलाइन सर्विसेज में जाते हैं और यहाँ पर क्लेम फॉर्म 31 19 10 C select करते हैं तो ये एरर मैसेज अगर आपको आ रहा है कि please update your latest bank account number and valid IFSC detail through your employer unified portal, तो ये मत समझना कि ये जो है एक टेक्निकल प्रॉब्लम है। भाई ये टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं है, आपको जो है दोबारा से अपना bank account number जो है ऐड करना पड़ेगा, लिंक करना पड़ेगा। तो इस एरर का मैसेज यही है कि आपको अपना bank account number जो है दोबारा से ऐड करना पड़ेगा, दोबारा से लिंक करना पड़ेगा अपने pf यूएन अकाउंट के साथ। ईपीएफओ कह रहा है कि आप जो है दोबारा से अपना bank account number जो है अपडेट कीजिए, सीड कीजिए, लिंक कीजिए अपने PF यूएन अकाउंट के साथ। जब दोबारा से वो bank account number ऐड करेंगे, लिंक करेंगे, तो पहले जो रिक्वेस्ट है वो बैंक के पास जाएगी, बैंक वेरीफाई करेगा। उसके बाद जब बैंक की तरफ से वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद सेकंड वेरिफिकेशन के लिए कंपनी के पास जाएगी और जब कंपनी अप्रूव कर देगी आपकी bank kyc को, उसके बाद ही आपका bank account जो नंबर है वो अपडेट होगा, लिंक होगा आपके uan अकाउंट के साथ। उसके बाद किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो बस ये एक जानकारी आप सभी के साथ शेयर करनी थी। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपको कुछ नई जानकारी मिली है, कुछ सीखे हैं इस वीडियो से, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना हमारी वीडियो जो मैं जानकारी शेयर करता हूँ कैसी आपको लगती है। मिलते हैं जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।